नमस्कार आप सब का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल नमनी टॉक्स में बचों आज हम देखेंगे कक्षा आठ की हिंदी की पूरक पाठे पुस्तक जिसका नाम है भारत की खोज और इस पुस्तक को लिखा है पंडी जवाहरलाल नहिरूजी ने आज हम इसी पुस्तक का पाच्वा पाठ देखने जा रहे हैं जिसका शीरषक है नई समस्याएं इस पाठ में भी बहुत सारे चोटे शीरषक दिये गए हैं जिनें हम अलग-अलग भागों में आज तक पढ़ते आए हैं आज जो हम शीरषक पढ़ने जा रहे हैं वो इस पाठ का साथ्मा भाग है और आज जिस शेशक को हम पढ़ने जा रहे हैं वो है प्रभुत्व के लिए मराठों और अंग्रेजों के बीच संघर्ष अंग्रेजों की विज़े। तो आएए देखते हैं मराठों और अंग्रेजों और इनके बीच जो संघर्ष है उसकी क्या कहानी पंडि जवाहर लाल नहरू हमें इस पार्ट के माध्यम से बताना चाहते हैं। तो आएए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो सबसे पहले हम समझते हैं प्रभुत्व का क्या मतलब होता है। किसी चीज़ पर पूरी तिरह से कबजा कर लेना मतलब वहां का राजा बन बैठना। तो यहाँ पर प्रभुत्व के लिए राजा बनने के लिए या किसी चीज़ को पूरी तिरह से अपने कबजे में करने के लिए मराठों और अंग्रेजों के बीच में लगातार संघर्ष हो रहा था संघर्ष का मतलब है युद्ध हो रहा था और इसमें अंततः विजय किसकी हुई अंग्रेजों की हुई तो यहाँ पर आईए देखते हैं किस चीज को लेकर के मराठों और अंग्रेजों के वीच में संघर्ष था इस संघर्ष के दौरान और कौन-कौन सी परिस्थितिया निकल करके सामने आई ये सारी चीज़े हम इन बिन्दूओं के माध्यम से पढ़ेंगे सबसे पहले जो कहानी शुरू होती है वो है औरंग जेब की मृत्यू से मुगल सामराज्य का जो आखरी शाशक माना जाता है औरंग जेब उसकी मृत्यू हो चुकी थी और इसकी मृत्यू कब हुई थी? इसकी मृत्यू हुई थी 1707 इस्वी में औरंग जेब की मृत्यू के बाद और धीरे धीरे उभर करके सामने आ रहे थे उन्हें पता चल चुका था कि मुगल सामराज्य का अंत होने वाला है और भारत पर पूरी तरह से कबजा जमाने के लिए वो एक दूसरे से युद्ध कर रहे थे तो यहाँ पर अगले सौ वर्षों तक भारत वर्ष पर पूरी तरह से कबजा करने के लिए यहाँ पर भारत वर्ष में अपनी सत्ता स्थापित करने के लिए इन लोगों के बीच में संघर्श हो रहा था अब यहाँ पर चार ऐसे समूध है जो की भारत पर अधिकार जमाना चाहते थे और वो यह कह रहे थे कि हम ही इसके असली हगदार हैं तो यह कौन-कौन से चार समूध है आईए देखते हैं पहला था मराठे मराठों के बारे में हमने पहले भी पढ़ा है मराठे जो हैं वो समय समय पर औरंग जेब की गलत नीतियों के विरुद खड़े हुए और उन्होंने औरंग जेब से युद्ध भी किया अंग्रेजों से भी इन्होंने बहुत सारे युद्ध लड़े तो पहली जो शक्ती थी जो कि भारत वर्ष पर अपनी सत्ता स्थापित करना चाहती थी वो थी मराठे दूसरा था दक्षिन में हैदर अली और उनका बेटा टीपु सुल्तान दक्षिन में हैदर अली अपना सामराज्य फैला करके बैठा हुआ था हैदर अली का बेटा जिसका नाम था टीपु सुल्तान ये भी बहुत ही एक वीर राजा था तो यहाँ पर ये लोग जो थे ये और वो भी कहीं न कहीं ये चाहते थे कि पूरे भारत पर उनका शाषन चलना शुरू हो जाए तो ये भी इस चीज के लिए संघर्ष कर रहे थे युद्ध कर रहे थे और जो अंतिन दावेदार थे वो थे अंग्रेज अंग्रेजों का भी धिरे धिरे सामराजी यहां बढ़ रहा था उनकी शक्ती बढ़ रही थी और वो भी यही चाहते थे कि पूरे भारत को वो अपने कबजे में ले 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 तो ये जो चार दावेदार थे इनमें युद्ध हो रहा था समय समय पर इनके बीच में संघर्ष चल रहा था तो आईए देखते हैं आगे क्या होता है अ मराठा, हैदर अली और उनका बेटा और फ्रांसिसी और अंग्रेज इन चारों दावेदारों में सबसे ज्यादा शक्तिशाली दावेदार कौन था तो यहां पर मराठे शक्तिशाली दावेदार थे लोगों को यह लगता था कि मराठे जो हैं उनकी राजनेतिक विवस्थ अब बहुत ही अच्छी है, शाशन को चलाने के जो नियम कानून है वो बहुत ही सशक्त हैं और दूसरी जो चीज जो इनहें काफी शक्तिशाली बनाती थी वो थी इनकी सैनिशक्त, इनके सैनिक जो थे वो बहुत ही साहसी योद्धा थे और इसलिए मराठों को सबसे ज्या सीथाषन पर बैठता है और राज का समालता है उसे उत्रा धिकारी कहते हैं तो बिल्कले अई SO expanded हो जाने के बाद मराथे उस जगह को भरने वाले हैं उस सिहाषन पर मराथे सरे मालो मर को ऩरेज हैं लेकिन तभी कुछ ऐसी घटना घटी जिसके कारण जो पूरी जो स्थिती थी वो बिल्कुल उलट गई अब वो क्या घटना थी उत्तर पश्चिम से नए आक्रमनकारी का प्रवेश। अब ये जो नादिर्शाह था ये कहां से आया था इरान का आक्रमनकारी था ये इरान से भारत में इसने प्रवेश किया था अब इसने यहां पर आकर के क्या किया भयंकर मार काट और लूट पाट किया दिल्ली में खासकर इसने भयंकर मार काट किया लोगों को मारा मुगल साम ले गया अब यहाँ पर प्रसिद्ध तक्तो ताउस भी ले गया तक्तो ताउस एक इस तरह का सिहासन था जिसे की मयूर सिहासन भी कहा जाता है मयूर सिहासन इसे इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस सिहासन के पिछले भाग में दो मोर बने हुए थे नाचते हुए मोर बने हुए थे और ये अपने आप में बहुत ही सुन्दर सिहासन था इस सिहासन को शाह जहाने बनवाया था जब भी वो राजदरबार में होता था तो वो इसी सिहासन पर बैठा करता था इसी सिहासन में कोहिनूर हीरा भी जड़ा हुआ था जिसे बाद में अंग्रेज जो है अपने साथ लेकर के चले गए तो यह सिहासन बहुत ही सुन्दर सिहासन था जिसे की नादिर्शाह दिली हमले के बाद अपने साथ इरान लेकर चला गया तो आईए आगे देखते हैं अब यहाँ पर यह बताया गया है कि नादिर्शाह के दिली आकरमन का परिणाम क्या निकला दिल्ली के शाशक कमजोर पढ़ चुके थे मुगल सल्तरनत जो थी वो अपने आप में ही कमजोर हो रही थी लेकिन इस हमले के बाल वहाँ का जो शाशन था वो और भी जादा कमजोर पढ़ गया था मराठों से नादिर शाह का सामना नहीं हुआ नादिर शाह जो था सिर्क दिल्ली पर ही उसने हमला किया वही पर उसने लूट पाट किया लेकिन मराठों के साथ उसका कोई भी युद्ध यहां भारत में नहीं हो पाया मराठों के साथ उसका सामना ही नहीं हुआ दिल्ली का कमजोर पढ़ना मराठों के हित में था नादिर्शाह के हमले की वज़े से दिल्ली की सल्तनत और ज़्यादा कमजोर हो गई थी और इस चीज का फायदा जो है वो मराठे उठाना चाहते थे मराठों ने इसका फायदा उठाया दिल्ली की सल्तनत के कमजोर पढ़ जाने का पूरा फाइदा मराठों ने उठाया अब उन्होंने क्या किया मराठों ने पंजाब तक कबजा जमा लिया अब मराठे जो हैं दिल्ली के कमजोर पढ़ते ही मुगल शाशक जो वहाँ पर उस वक्त थे उसके कमजोर पढ़ते ही उन्होंने क्या किया वहां हमला कर दिया और पंजाब तक उन्होंने अपना कब्जा जमा लिया ऐसा लगा जैसे मराठे ही भारत पर राज करने लगेंगे और यहाँ पर मराठे इतनी तेजी से राजियों को जीत रहे थे में ले रहे थे इससे लोगों को यहीं लग रहा था कि जब कि मराथे नादिर्शाह हमले से अंत निकट लगने लगा, यहां पर नादिर नादिर शाह के हमले के बाद जो दिल्ली के जो मुगल शाशक थे उनकी स्तिती बत से बत्तर होती जा रही थी मतलब बहुत ही जादा खराब होती जा रही थी ये सारी चीजें हमें कैसे पता चलती है आई ये हम देखते हैं इन बिंदों के अंतरगर राजे पर अधिकार और खत्म हो चुका था मुगल शाशक जो थे उनका अपने ही राजे पर कोई अधिकार नहीं रह गया था और द्धाव कुछ भी वो कलेम नहीं कर सकते थे द्धावा multip का मतलब होता है क्लेम करना किसी भी चीज के लिए वो वहां पर κलेम नहीं कर सकते थे उनका द्धाव म बिल जैसा उन्हें कहते थे वहीं उन्हें करना पड़ रहा था लगभग वो कटपुतली की तरह दूसरे शक्तिचाली शाषकों के हाथ में नाच रहे थे आगे हैं दिखावे के लिए अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी और दूसरे लोग उपहार भेजा करते थे लेकिन अभी अंग्रेजों की जो इस्ट इंडिया कंपनी थी वो उन्हें शाषन से नहीं हटा रही थी और समय समय पर उन्हें उपहार भी भेजा करती थी 1835 इसवी तक दिल्ली के बादशा के नाम के सिक्के भी चला करते थे और यहां पर सदियों से ऐसा होता आया था कि जो भी शाषन करता था जो भी राजा होता था उसके नाम से सिक्के निकाले जाते थे तो 1835 तक भी जो भी वहां के बादशाह के सिक्के चल रहे थे वो अभी भी बाजार में उसी तरह से सिक्कों का प्रेयोग किया जा रहा था Company का मतलब है जो East India Company अंग्रेज द्वारा बनाई गई East India Company दिल्ली के बादशाह के एजेंट के रूप में काम किया करती थी ये एक समय ऐसा था जबकि जो East India Company थी अंग्रेज जो थे वो दिल्ली के बादशाह जो भी शक्तिशाली बादशाह हुआ करते थे उनके लिए एजेंट की तरह वो काम करते थे तो आईए आगे देख लेते हैं नादिर शाह के हमले का दूसरा परिणाम अब ये एक परिणाम तो ये हुआ कि नादिर शाह के हमले से दिल्ली कमजोर पड़ गई वहां का मुगल शाशक जो था वो बिल्कुल कमजोर पड़ गया और मुगल शाशन जो है वो पूरा खत्म होने की कगार पर आ गया लेकिन इसका दूसरा एक और परिणाम था वो परिणाम क्या था आएए देखते हैं इन बिंदों के अंतरगर अफगानिस्तान भारत से अलग हो गया अफगानिस्तान एक समय भारत का अभिन हिस्सा माना जाता था लेकिन अब जो है नादिर शाह के हम अब तो ये था दूसरा प्ररणाम अंग्रेज संसे यह अंग्रेज्च के अलावा भी मराथी हैदर अली और उनका बेटा टीप वो भी भारत पर पूरी तरह से कपजा हासिल करना चाहते थे लेकिन अभी अंग्रेजों को एक अच्छा मौका मिल गया था वो ऐसी कौन-कौन सी चीजें थी जिसे करके वो भारत की सत्ता को हत्याना चाहते थे आए देखते हैं बंगाल में जाल साजी और बगावत को बढ़ जाल साजी का मतलब है धोखा घड़ी धोखा घड़ी और बगावत जो वहाँ के राजा थे उनके खिलाफ लोगों को उसने भढ़काना शुरू कर दिया और वहाँ पर अराजत्ता फैलाने के लिए लोगों को धोखा देने यसी चीज़ों को ही उसने बढ़ावा देना पढ़ता है। उस वक्त बंगाल में जिनका शाशन चल रहा था। उनका नाम था नवाब सिराजुद दोला। यहां पर अंग्रेजो ने सिराजुद दोला और फ्रांसीसियों के साथ पलासी का युद्ध किया। इस युद्ध को अंग्रेजों ने आसानी से जीत लिया। फ् पहारत में कबजा करने का यह सबसे पहला कदम जो था वो अंग्रेजों ने हासिल कर लिया अब यहां पर पलासी के युद्ध के बाद पूरे बंगाल और बिहार में अंग्रेजों का कबजा हो गया पूरे बंगाल के साथ धिरे धिरे बिहार पर भी अंग्रेजों ने कबजा अपना जमाल लिया यहां भयंकर सूखा पड़ा लेकिन यहां पर 17 वी में बंगाल और बिहार के बहुत सारे भागों में बहुत जादा सूखा पड़ा था पानी की इतनी कमी हो गई थी कि हजारों हजार लोगों की यहां पर मृत्यू भी हो चुकी थी अब इस सूखे की स्थ मतलब वन थर्ड लोग जो है इस सूखे की वज़े से मर गए थे तो आईए देखते हैं आगे इसके बाद है दक्षिन में भी अंग्रेजों का सामराज दक्षिन में जहां पर की हैदर अली और टीपु सुल्तान का राज हुआ करता था वहां पर भी धिरे धिरे में उसने मार दिया था और फ्रांसिसी जो थे जो दक्षिन के भाग में रहते थे वहां पर भी फ्रांसिसी साथ युद्ध करके उन्होंने पूरी तरह से फ्रांसिसल को खत्म कर दिया अंग्रेजों की विज़े नहें इसfill दख्रा फ्री पसक्र सट्वें kids विजे हुई सत्ता कायम करना चाहते थे वो बिल्कुल खत्म हो चुके थे तो भारत में सत्ता कायम करने के दौड में अब सिर्फ तीन जो शक्तियां हैं वो बच गई थी वो कौन-कौन सी थी पहले मराठा, हैदर अली हैदर अली के साथ उनका बेटा टिपू सुल्तान भी था और तीसरे बचे थे अंग्रेज अब जो टक्कर थी वो सिर्फ इन तीनों में ही थी तीन शक्तियों की टक्कर होने वाली थी भारत पर पूर्ण अधिकार के लिए अब इन तीनों शक्तियों के बीच में बार-बार युद्ध हो रहे थे और तीनों ही भारत पर अपना पूर्ण अधिकार जमाना चाहती थी लेकिन यहाँ पर लोगों का मत क्या था लोगों का विचार क्या था जो भारती यहाँ बोगों का यहाँ दीरे-धिरे अपनी सत्ता को फैला रहे थे अब यह आगे देख लेते हैं इसके बाद है मराठों का फैलाओ अब जो मराठे थे वो धीरे धीरे अपनी सत्ता को फैला रहे थे अब ये फैलाओ कहां तक था किस तरह से था आई देखते हैं पश्चिम और मध्य भारत से लेकर दिल्ली तक फैले थे अब इन्हों ने मराठों ने अपनी जो पहुंच थी अपना जो फै कर ली थी यहां तक उनका शाशन जो है वो फैल चुका था वे साहसी और कुशल योद्धा थे मराठों के बारे में एक चीज हम पहले से जानते हैं कि मराठे जो थे उनकी जो राज करने की जो नीतियां थी वो भी बहुत अच्छी थी और दूसरी चीज जो थे वो एक बिल्कुल विरोध में हमेशा खड़े रहे थे इन्होंने अंग्रेजों को भी बुरी तरह हराया था हैदार अले और टीपु सुल्तान जो थे वो सिफ मराठों से ही द्वेश नहीं रखते थे बलकि अंग्रेजों से भी सच्शन में पर उनके युद्ध जो हैं हुआ करते लेकिन यहां पर हैदर अली और टीपु सुल्तान इतने कुशल योधा होने के बाद भी इतने शक्तिशाली होने के बाद भी भारत की शाशक के रूप में क्यों नहीं उभर सके इसका एक बहुत बड़ा कारण था उसका कारण यह था कि यह केवल दक्षिन तक सीमित रहे इन् और यही कारण था कि भारत पर पूरी तरह से अधिकार जमाने का सपना इन्होंने जरूर देखा था लेकिन वो कभी भी पूरा नहीं हो पाया। बहुत थी अधिकतित्व के यह स्वामी थे। भारती इतिहास का उलेखनी वेकित्व था। नहीं योजनाये लेकर के आते थे और बहुत सारे बदलाव इन्होंने अपने शाशनकाल में किये थे इनकी जो कल्पना थी वो बहुत ही जादा दूर तक थी आने वाले भविश्य को अच्छा बनाने के लिए क्या क्या किया जा सकता है इन सारी बातों पर ये समय समय पर विद्ध कर रहे थे लेकिन यहां पर एक युद्ध ऐसा था जिसमें कि टीपु सुल्तान जो है उनकी हार हो गई हार गए शतरा सो निननयानवे इसमी में अंगरेजों जिसमें टीपू सुल्तान बुरी तरह से हार गए थे मराठों का भी दमन लेकिन धीरे धीरे ऐसा देखा जाने लगा कि मराठे जो हैं उनका भी दमन होने लगा मतलब वो भी धीरे धीरे कमजोर पढ़ने लगे अब यहाँ पर मराठों के कमजोर पढ़ने का क्या कारण था मराठा सरदारों के बीच आपसी दुश्मनी मराठों मे जो वीर योधा थे जो वहां के नेता थे उनके बीच में आपसी दुश्मनी पनपने लगी और इस दुश्मनी की वैसे मराठे जो है वो छोटे-छोटे समूहों में बट गए अब उनमें वो एकता नहीं रहे गई थी अंग्रेजों द्वारा अलग-अलग युद्ध करके उ बट जो है युद्ध में युद्ध शुद्ध चा थे वो लड़ा गये थी तक मराठे शक्ति का लग्जाए। अन्त हो गया था अब इस दुश्मनी इस आपसी भेदभाव की वज़े से इस आपसी फूट की वज़े से 1818 में जो मराठे इतने शक्तिशाली माने जाते थे एक समय ऐसा लग रहा था कि मराठे जो है पूरे भारत को अपने अधिकार में ले लेंगे वो मराठा शक्ति अब लगभग खत्म होने की कगार पर आ गई थी मराठा के बड़े सर्दारों ने इस इंडिया कमपनी की अधीनता स्वीकार कर लिए अभ यहा पर मराठा समुदाय के जो बड़े-बड़े नेता ओर सर्दार बच गए थे उन्होंने भी अंतताफ इस इंडिया कमपनी के सामने घुटने टेक दिये और उनकी अधिनता उन्होंने स्वीकार कर लिया उनके साथ मिलकर के उन्होंने काम करना स्वीकार कर लिया भारत पर अंग्रेजों का पूर्ण अधिकार हो गया अब यहाँ पर इन शक्तिशाली मराठाओं के खत्म होने के बाद अंग्रेजों का र पूरे भारत में अंग्रेजों का राज कायम हो चुका था अब भारत पर शाशन करने के उनकी नीती क्या थी किस तरह से वो भारत पर शाशन कर रहे थे आईए देख लेते हैं अंग्रेज भारत के शाशक बन गए वो पूरी तरह से एक छत्र जो राज है वो अंग्रेजों का भारत में हो चुका था मराठो ने अंग्रेजी शाशन को आतंग का युग कहा था एक समय ऐसा था जब कि मराठा जो थे वो भारत के लोगों से ये कहा करते थे कि अगर अंग्रेजी शाशन भारत में कायम हो गया तो वो जो युग होगा वो जो समय होगा वो आतंग का युग शाषन सत्ता कायम की लेकिन अंग्रेजों को ये पता था कि अगर भारत में हमें सदियों तक राज करना है तो हमें अपनी जो विवस्था है अपनी शाषन विवस्था है उसे बहुत मजबूत बनाना पड़ेगा तो यहाँ पर एक सू विवस्थित मतलब वेल ओर्गनाइज तरीके से वो अपनी शाषन को यहाँ पर कायम करना चाहते थे अपनी सत्ता को यहाँ पर चलाना चाहते थे इसलिए उन्होंने बहुत सारे ऐसे से नियम बनाए जिससे की सूचारों रूप से उनकी सत्ता जो है यहाँ चलती रहे उनका अधिकार जो है सदियों तक भारत मे बना रहे अब आगे का एक बिंदू है भारतियों की अनेकता और नासमझी का नतीजा था यहाँ पर यह भी कहा जाता है कि अंग्रेजों की जो सत्ता भारत में कायम हुए थी वो हम भारतियों की अनेकता मतलब हमें एकता की कमी थी हमें हम भारतियों में एकता की कमी होने के का और हमारी नासमझी का नतीजा हम अंग्रेजों की मन्शा को समझ नहीं पाए और इसी नासमझी के कारण ही एक समय ऐसा आया जब कि भारत में अंग्रेजों का राज जो है वो कायम हो गया अब यहां पर भारती अगर थोड़ी से समझदारी से काम लेते तो बहुत सारी अंग्रेज भारती सत्ता पर हावी नहीं हो पाते यहां पर अगर भारतियों में एकता होती उनमें थोड़ी सी समझदारी होती तो अंग्रेज जो भारती लोगों पर बिल्कुल हावी हो चुके थे भारत को उन्होंने अपने अधिकार में ले लिया था ये चीज कभी भी स नहीं हो सकती थी अंगरेजी सत्ता के बिना भी भारत में शांति और शाषन वेवस्था कायम की जा सकती थी यहां पर हमारी शांति और सकता तो कायम रहती ही, साथ ही साथ भारत जो है उन्नती के रास्ते पर भी आगे बढ़ सकता था, इसके लिए हमें अंग्रेजों के साशन की बिल्कुल भी आविशकता नहीं थी, तो यहाँ पर भारत में अंग्रेजी साशन जो है वो कायम होने के बाद लोगों को अपनी गलती का एहसास हुआ तो बचो इस तरह से यह जो शीरशक है वो यहाँ पर खतम होता है, आशा है आप लोगों को यह जो शीरशक है, इन फ्लो चार्ट के माध्यम से अच्छे से समझ में आ गया होगा इस पार्ट के जो बचे वे शीरशक है उनका भी वीडियो आपको जल्दी ही मिल जाएगा तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, नमस्कार